आजे आपने वात करशु दादा मेकड नी बीजी धूनी जंगी तडावनी पाडे घटादार व्रुक्षो शोभी रहा छे हरियारी वनराजी मां मोरला टहुकी रहा छे जाने तेओ महातमा मेकड ने आवकारी रहा छे महात्मा मेकर मध्याहन पहला आवी पहुँचया आसन माटे भूमी का निहारी अने जंगी गाम नी पूरवनी भागोडे एक आमली ना व्रुक्ष तड़े जय आशापुरा जय जीनाम ना नाथी त्रिशुण नी स्थापना करे छे तेमनी साथे कंथकोट थी त्रण सत्संगी भक्तो पड आव्या छे साथे आवेला सेवको कावड ने राखवा माटे बाजु माँ बे स्थम उभा करी कावड तेना पर मुके छे जमीन साफसूफ करी गायना चान थी लीपण करी धूनों चेतावे छे महात्मा धूनानी भस्म शरीरे लगावी गाम मां कावड फेर्ववा जाई छे अलख अलख करता कावड फेर्वे छे साथे आवेल सेवको आस्ननी आजु बाजु ना भाग मा रेती पत्थर एक बाजु नाखी बराबर सफाई करे छे अने आजु बाजु माथी खीपडाना संगेत्रा लई आवी छापरू तैयार करे छे महात्मा मेकड कावड फेर्वी आसन पर आवे छे कावड मा लावेल रिधिलोट नी रोटी पकावी हरिह नी हाकल करी सेवको साथे भोजन ले छे रात्रे भजन भाव करे छे बीजे दिवसे तेमना सेवको सुचना अनुसार आसननी आसपास एक नानी फूलवाडी बनावे छे तेमा फूलजाड अने गांजा माटे बी बीज नाखी पाणी पिवडावे छे आ सेवको साथे जंगी गामनों आहीर आशो हरिमरी जाए छे ते चाली सेक नी उमर नो प्रोड छे कुटुम्ब माँ पोते एकलो होवा थी महात्मा मेकड ने आसने रात दिवस समय पसार करे छे फूलवाडी ने पाणी पिवडाववानू काम ते स्वचाय करे छे कंथकोट थी साथे आवेल सेवको कंथकोट पाछा जाए छे महात्मा मेकड पोताना खटकर्म अने भक्ती मा समय पसार करे छे जंगी गाम नो पटेल मोमायो जतानावता संत मेकड ना आसन तरफ नजर करे छे तेनी आखमा इर्षा छे तेना इर्षारू स्वभाव थी गाम ना घणा मानसो कंथारी गए जेनामा इर्षा छे तेनी वानी कंथक रूपे होई छे तेना स्वभाव थी महात्मा ने संतोश न थी महात्मा मेकर आ इर्ष्याडुने साचो राह बताववा विचारी रहा छे एक दिवसे आ मोमाया पटेलना पाडाय महात्मा मेकर नी फूलवाडीना लीला क्यारामा आवी आरोटी तेमाना लीला छोडवाने नुकसान पहुचाडियू आथी महात्मा मेकरने मोमाया पतेलनी सान ठेकाणे लाववानों मोको मल्यों संत मेकरने बाजुना घरमा थी तलवार लावी आ फूलवाडी मा आडोटा पाडानी गर्दन कापी नाखी आ बनावना गामना लोकोए मोमाया पतेलने खबर आपया आथी अहंकारी पटेल मोमाया ने महात्मा समक्ष गुसाभेर आवतो जोई, महात्मा समझी गया के आ दंभी अभिमानी मारा पर हुमलो करशे तेथी ते पहला जहू तेने सिधो करू एक विचारी संथ मेकणे पोताना क्रियाबर मारकबान रुपे शब्दो थी कहिऊ इर्श्या खोर, जमीन पर गीर जाना, तेथी ते तरतज जमीन पर बेभान थाई धरी पड़ेओ जीवन मरना तेना आखरी श्वास जोई गामना लोको तेने घेर लई गया सीम्मा गयला तेना बे पुत्रों ने कोई के कहिऊ के आ गामने जामपे बैठेला बावाए तमारा बापने काई क्रिया करी छे के मार मारेल छे, तेथी तेओ मर्ण शया पर छे बरी, तमारा पाडाने पड़ते बावाए मारी नाख्यों छे, आ साम्बरता बनने युवान पुत्रोंज उषकेराई पोताना हाथ मा कोदारी अने सडा था लई महात्मा ने मारवा कुदी पड़्या महात्मा मेकडे तेने कहिऊ, खड़े रहो जैसे थे, जेवी हालत्मा छो तेवी हालत्मा त्या उभा रहे जो, आथी तेम्रे हाथ मा उचकेल कोदारी सडा था त्या ज रही गया गामना लोकोंने नवी लागी तेमने बनने पुत्रोंना हाथ मा थी कोदारिस डाथा लई लिधा परंतु हाथ बनने ना उचाज रहा आ स्थिती मा लोकों तेमने घेर लई गया मोमाया पटेलने आजे कार्य मा थी उतारी इश्वर नो आराधी बनाववा माटे आजनो दिवस उत्तम लागता तेना उद्धार अर्थे महात्मा चास लेवा माटे पात्र लई मोमाया ने घेर जाय छे मोमाया ना शरीर पर अंतिम क्रिया गंदा जड गोपी चंदन लागी रहा छे सर्वे सगा संबंधी तेने अंतिम विदाय आपवा माटे घेरी वर्या छे त्या महात्मा मेकणे आवी पगनी पेनी मोमाया नी छाती पर मुखी एक हात पकड़ी कहिऊ सुतो छोशा माटे बैठो था मोमायो तरत बैठो थयो महात्माना चरणों मा पड़ियो बाजू मा हात उचा करेल शून्य मनस्क उभिला मोमायाना बे पुत्रों ने पर संथ मेकणे तेना हात पकड़ी नीचे करावियो आ अजब चमतकार जोईत्या हाजर रहिला सर्वे लोको नवाई पाम्या अने महात्मा मेकण ने वंदन करवा लागया मोमायो पटेल संत मेकण साथे आसने आवयो महात्माय कमडल मा थी पाड़ा ने पाणी हाटियू पाड़ो उभो थाई भेंसोना तोड़ा मा गयो महात्मा मेकणे कहिँ मोमाया तारा पापी कृत्यो घणा छे एहला कारे देहशुद्धी करवी पणशे आ रिते भेक आपू तो शिष्य पापम गुरुष पापी शिष्यनू पाप गुरुने लागे मोमाया मानवी मोत साधू नथी अजान अवनी मां अमर थवा सार लेतू सुजान हे मोमाया मृत्यू बहुत दूर नथी जो दुनिया मां अमर थवू होए तो मारी पासे नो बोध द्रहन कर तू आडेसर गामे जा बार-बार वर्ष परियत ते गामनी गायोनी सारी रिते सेवा कर कोई पासे थी चरामनी लेतो नहीं हाथमा लाकडी लेवी अही तेमज अप्षब्दो बोलवा नहीं कोई पासे वस्त्रखोराक मांदवा नहीं कुद्रती रिते मले तोज स्विकार्वू. आवू उत्तम कार्य बार वर्ष करीश त्यारेज तने भेक आपीश आ समय दर्म्यान मोमाया पतेलना बनने पुत्रों पतनी तेमज पुत्रवधुओ मोमायाने बोलाववा आवे छे. मोमायो तेने साफ शब्दों मा पाच्छा फर्वानी ना कहे छे. हवे हू तमारो रहो नथी अने तमे मारा रहा नथी. तमे मारू घर दयानिती थी शोभाव जो एम कही तेमने विदाय करे छे. मोमायो पतेल महात्मा मेकणने प्रणाम करी आडेसर पहुँचे छे. त्या आडेसर दर्बार पासे थी गामनी गायो ने मफत चराववानू कही गायो चराववाना कामे वडगी जाई छे. महात्मा मेकण जंगी मा प्रभुमय जीवन मा समय पसार करी रहा छे. तेमना संपर्क मा आवता लोकों ने सद्धवप देश आपी सुनीती ने पंथे दोरी रहा छे. झाल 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 झाल